अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि अड़सठवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार आशा पारेख को दिया गया है। अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे तो आपने देखा होगा कि इस तरह के क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। तो आज हम लोग आशा पारेख के बारे में बात कर लेंगे, ये आखिर हैं कौन, इनकी क्या कहानी है, उस पर भी बात करेंगे। और दादा साहब फाल्के के बारे में हम लोग बात करेंगे, जिन्हें आप जानते हैं कि भारतीय सिनेमा का जनक कहा जाता है। और दादा साहब फाल्के पुरस्कार के बारे में भी एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं। अगर हम लोग दादा साहब फाल्के के बारे में बात करें तो आपको मालूम होगा कि 1913 में राजा हरिश्चंद्र मूवी इन्होंने ही बनाई हुई थी और इनका जन्म दादा साहब का 30 अप्रैल 1870 में हुआ था और 16 फरवरी 1944 में इनकी डेथ हो गई थी। और इस पुरस्कार की बात करें तो आप देखेंगे कि भारतीय सिनेमा में योगदान के लिए ये पुरस्कार दिया जाता है। और इस पुरस्कार में आप देखेंगे शुरुआत हुई थी कब, उन्नीस सौ उनहत्तर में, और पहली बार ये देविका रानी को दिया गया था। किसे? देविका रानी को दिया गया था। उसके बाद अभी हाल के देखें अगर हम लोग तो आप देखेंगे पैंसठवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार 2017 में विनोद खन्ना को मिला था और 2018 में छियासठवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार अमिताभ बच्चन को मिला था। 2019 में सड़सठवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार रजनीकांत को मिला था और 2020 का अड़सठवां आशा पारेख को मिला है। ठीक है, अगर आशा पारेख की बात करें तो आप लोग अपनी स्क्रीन पर इन्हें देख भी रहे होंगे और कई मूवियों में आप लोगों ने इन्हें देखा होगा। और इनके अगर हम लोग जन्म की बात करें ना तो इनका जन्म एक गुजराती परिवार में हुआ था और बॉम्बे प्रेसिडेंसी में हुआ था, ब्रिटिश भारत में। इस महाराष्ट्र को आप लोग देख रहे हैं ना, इसी की बात हो रही है। उन्नीस सौ सैंतालीस के पहले आप सभी जानते हैं कि हम लोग अंग्रेजों के अधीन थे, तो उसे बॉम्बे, बॉम्बे प्रेसिडेंसी कहते थे। और महाराष्ट्र की बात करें तो अभी वर्तमान में महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई है और इसे राज्य कब बनाया गया था? एक नवंबर, एक मई 1960 में इसे महाराष्ट्र को राज्य बनाया गया था। यहाँ वर्तमान में विधानसभा में 288 सीटें हैं, विधान परिषद में 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें आप लोगों को देखने को मिलेंगी। और आशा पारेख का जन्म 2 अक्टूबर 1942 को सुधा और बच्चूभाई पारेख के यहाँ हुआ था, जो गुजराती बनिया थे। और गुजरात पहले महाराष्ट्र में ही हुआ करता था, ये भी आप लोग याद रखिएगा। और इनकी माता का नाम सुधा और इनके पिता का नाम बच्चू भाई।
और वे एक साधारण से मध्यम वर्गीय गुजराती जैन परिवार में जन्मी थी और बचपन में वो कभी वो डॉक्टर तो कभी ias अधिकारी बनने के बारे में सोचती थी। बहुत छो-, छोटी सी उम्र में ही उन्होंने उनकी माताजी ने उन्हें डांस सिखाने के लिए विभिन्न डांस इंस्टीट्यूट में उनका दाखिला कराती थी और वे उन्हें एक अच्छी डांसर बनते देखना चाहती थी। बहुत से डांस शिक्षकों में उन्हें डांस की तालीम भी दी, शिक्षा दी भी दी और जिनमें से एक डांस शिक्षक पंडित बंसीलाल भारती का नाम भी शामिल है, जो बहुत ही उच्च कोटि के डांस शिक्षक थे। और इस वजह से आशा जी एक बहुत ही मजी हुई शास्त्रीय नृत्यांगना बन गई और उन्होंने कई बड़े शो, डांस शो भी किए हुए और वे विदेशों में भी अपना नृत्य शो करती जाती थी। अभी भी सिंगल हैं आशा पारेख। आप सभी जानते हैं कि विवाहित नहीं है, इन्होंने शादी नहीं की है। वह शादी ना कर पाने की वजह बताते हुए कहती हैं, एक इंटरव्यू में इन्होंने ये बात कही भी है कि कौन से माँ बाप हैं जो अपने बच्चे की शादी नहीं करना चाहते हैं। इन्होंने इनकी शादी इनकी माँ ने भी करनी चाहिए। कई रिश्ते देखे गए, बातचीत की गई, लेकिन कोई बात नहीं बढ़ी। शायद शादी विवाह किस्मत की बात होती है और किस्मत में इन्होंने कहा है इनकी शादी नहीं लिखी थी और किस्मत के आगे कुछ भी नहीं हो सकता है। और एक शख्स से इन्हें प्यार था और वो शादीशुदा था। आशा ने ये भी बताया है अपने इंटरव्यू में कि जिस शख्स से प्यार करती थी वो शादीशुदा थे और ऐसे में उनकी शादी करके वो घर तोड़ने वाली औरत नहीं कहलाना चाह-, चाहती थी और इसलिए उनके पास सिर्फ यही विकल्प बचा था कि वो आजीवन सिंगल ही रहे। और आशा पारेख ने अपनी ज़िंदगी के इस अहम और इमो-, इमोशनल किस्से का जिक्र अपनी Biography हिट गर्ल में भी किया, जो 2017 में आप देखेंगे इनकी मूवी रिलीज हुई थी। और इसमें आशा ने बताया कि वो फिल्म मेकर नासिर हुसैन से प्यार करती थी, मगर वो शादीशुदा थे, उस वजह से सा-, आशा ने उनसे दूरी बना ली थी। और दिलीप कुमार की भी फैन है आशा। आशा पारेख बताती हैं कि उन्हें दिलीप कुमार बहुत अच्छे लगते थे और दिलीप कुमार के साथ काम ना कर पाने का अफसोस भी जाहिर करती हैं वो। और इनका बड़ा सा मन था एक फिल्म में उनके साथ काम करने का, किनके साथ? दिलीप कुमार के। और इनकी एक फिल्म शुरू भी हुई थी, लेकिन ना जाने क्यों वो फिल्म बीच में ही बंद हो गई थी। इसके बाद वह चाह कर भी दिलीप साहब के साथ दोबारा काम करने का कोई इन्हें मौका नहीं मिला। और एक बात का और कहती हैं अफसोस रहेगा इन्हें। आशा पारेख ने एक बात, एक बात एक बच्चे को गोद लेने की भी कोशिश की थी, लेकिन वहाँ भी बात नहीं बन पाई थी। वह बताती हैं कि एक बार एक बच्चे को गोद लेने की कोशिश जरूर की थी, लेकिन कुछ कारणवश इनका ये सपना भी पूरा नहीं हुआ। वह कहती हैं कि वैसे मुझे बच्चे को गोद ना लेने पाने का कोई मलाल नहीं है। जब आज के बच्चों को देखती हूँ तो वह अपने माता-पिता का ध्यान नहीं रखते हैं। जो सोचती हूँ कि अच्छा ही हुआ मैंने दोबारा किसी बच्चे को गोद लेने की बात नहीं सोची। ये हकीकत भी है।
अगर हम लोग इनके फिल्मी करियर की बात करें तो आशा पारेख ने अपने करियर की शुरुआत बाल कलाकार के रूप में की थी और बेबी आशा पारेख नाम से की थी। और प्रसिद्ध फिल्म निर्देशक बिमल रॉय ने उन्हें स्टेज समारोह में नृत्य करते देखा और उन्हें 10 साल की उम्र में माँ एक मूवी थी इसमें लिया था। फिर उन्हें बाप बेटी में भी दोहराया। इस फिल्म की विफलता में उन्हें निराश किया, भले ही उन्होंने कुछ और बाली भूमिकाएं भी की और फिर भी उन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा को फिर से जारी रखा और 16 साल की उम्र में उन्होंने फिर से अभिनय करने की कोशिश की और एक नायिका के रूप में अपनी शुरुआत की। लेकिन उन्हें अभिनेत्री अमिता अमिता के लिए विजय भट्ट की गूंज उठी सहनाई से खारिज कर दिया, क्योंकि फिल्म निर्माता ने दावा किया था कि वह प्रसिद्ध अभिनेत्री बनने के काबिल नहीं है। ठीक आठ दिन बाद फिल्म निर्माता सुबोध बनर्जी सुबोध बनर्जी और लेखक निर्देशक नासिर हुसैन ने उन्हें शम्मी कपूर के विपरीत दिल दे के देखो में नायिका के रूप में लिया था और इसने मूवी ने एक बड़ा सितारा बना दिया इन्हें। ये उन्नीस सौ उनसठ की बात हो रही है। इनकी कुछ महत्वपूर्ण मूवियाँ हैं, ये भी देख सकते हैं। जैसे उन्नीस सौ चौवन में आप देखेंगे धोबी डॉक्टर, बाप बेटी, श्री चैतन्य महाप्रभु। उन्नीस सौ सत्तावन में उस्ताद आशा, उन्नीस सौ उनसठ में दिल दे के देखो अभिनेत्री के रूप में इनकी पहली मूवी थी। 1960 में घूंघट, हम हिंदुस्तानी। 1961 में घराना, छाया, जब प्यार किसी से होता है। उन्नीस सौ बासठ में अपना बना के देखो। उन्नीस सौ छियासठ में आए दिन के बाहर के तीसरी मंजिल, लव इन टोक्यो, दो बदन, ये उन्नीस सौ छियासठ में मूवी आई हुई थी। उन्नीस सौ अड़सठ में कहीं और चल, शिखर, कन्यादान, ये सभी मूवी आई थी। उन्नीस सौ सत्तर में कंग, कंकन दे ओले, यह एक पंजाबी फिल्म थी। कटी पतंग, नया रास्ता, भाई भाई, पगला कहीं का, नया रास्ता, आन मिलो सजना, ये मूवियाँ उन्नीस सौ सत्तर में आई थी। उन्नीस सौ बहत्तर में राखी और हथकड़ी समाधि इनकी मूवी थी। उन्नीस सौ चौहत्तर में अनजान राहें, उन्नीस सौ पचहत्तर में रानी और लाल परी जख्मी भी मूवी थी इनकी। और उन्नीस सौ छिहत्तर में उधार का सिंदूर इनकी मूवी आई थी। उन्नीस सौ अठहत्तर में मैं तुलसी तेरे आंगन की भी, और उन्नीस सौ उन्यासी में बिन तेरे हम तेरे प्रेम विवाह इनका आई थी। उन्नीस सौ अस्सी में सौ दिन सास के और बुलंदी मूवी भी थी। उन्नीस सौ इक्यासी में कालिया खेल मुकद्दर का, उन्नीस सौ चौरासी में धर्म और कानून मंजिल मंजिल पाखंडी इनकी मूवी थी। उन्नीस सौ अट्ठासी में हमारा खानदान, मैं तेरे लिए, सागर संगम, हम तो चले परदेस, ये मूवियाँ थी इनकी। उन्नीस सौ नवासी में बंटवारा हथियार मूवी आई थी। उन्नीस सौ तिरानवे में प्रोफेसर की पड़ोसन के रूप में मूवी आई थी इनकी। उन्नीस सौ चौरानवे में घर की इज्जत भागवान मूवी आई थी। उन्नीस सौ पंचानवे में इनकी आंदोलन मूवी आई हुई थी। इन्हें बहुत सारे पुरस्कार भी मिल चुके हैं। उन्नीस सौ बावन में बानवे में आशा पारेख को पद्मश्री से भी नवाजा जा चुका है और पद्मश्री आप जानते हैं कि उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुआ था।
सन 2002 में इन्हें लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिल चुका है। 2006 में सप्तरंग के सप्तासी अवार्ड अंतर्राष्ट्रीय भारतीय film Akademi Gujarati association of Uttar America के पहले अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिला इन्हें। 1971 में इन्हें मूवी कटी पतंग के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए फिल्म फेयर अवार्ड मिला था। और इन्हें भारतीय फिल्म उद्योग में उत्कृष्ट योगदान के लिए भारतीय मोशन प्रोड्यूसर एसोसिएशन द्वारा भी अवार्ड मिल चुका है। 2004 में कलाकार अवार्ड का लाइफ टाइम अचीवमेंट सम्मान भी मिल चुका है। 2007 में पुणे अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेयर समारोह में life time achievement award Bollywood award जो कि लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए मिलता है, इससे भी सम्मानित हो चुकी है। फिल्म फेडरेशन ऑफ इंडिया द्वारा अपनी फिल्मी सफर के लिए गोल्डन जुबली अवार्ड से भी सम्मानित की जा चुकी हैं। Nashik international film festival, Jaipur international film festival, Jagran film festival, Stardust में लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से भी सम्मानित की जा चुकी हैं। और साथ ही सबसे ज़्यादा स्टाइल स्टाइलिश आइकॉन के लिए हिंदुस्तान टाइम्स का भी अवार्ड मिल चुका है। 2014 में स्टार डस्क द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी दिया गया। आसाराम अकादमी द्वारा भी अवार्ड मिला है इन्हें 2012 में। नासिक अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल में दादा साहब फाल्के मेमोरियल द्वारा जीवन गौरव पुरस्कार भी प्राप्त हुआ है इन्हें। 2011 में आप देखेंगे संस्कृति कल्चर फाउंडेशन की तरफ से Sanskriti Kalashree life M A achievement award भी प्राप्त हुआ है इन्हें। और 2022 में अभिनेत्री को आशा पारेख को दादा साहब फाल्के पुरस्कार भी दिया गया है। इनसे एक विवाद भी जुड़ा हुआ है। इन्होंने एक बार फिल्मों पर सेंसरशिप को लेकर विवाद खड़ा कर दिया था। शेखर कपूर के एलिजाबेथ को साफ करने से इनकार करने के कारण उनकी निंदा की गई थी, आलोचना की गई थी। हालांकि आशा ने कहा था कि उन्होंने जो भी किया है वह कानून के सिद्धांतों के तहत किया गया है। आप देखते हैं कि जब फिल्म बनती है तो वो सेंसर बोर्ड के पास जाती है पास होने के लिए कि वो चलने लायक है या नहीं, कहीं समाज पर आप देखिए विपरीत प्रभाव तो नहीं डालता है, किसी की भावनाएं तो नहीं भड़क रही हैं। तो इसी के लिए बात हो रही है। तो ये शॉर्ट की Biography आप लोग कह सकते हैं किसकी है, आशा पारेख की, ठीक है।